Currency notes पे जो इंक यूज होती है अब से वो इंडिया में ही बनाई जाएगी। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की यहां पर एक अनाउंसमेंट हुई और इस प्लांट को यहां पर इनॉग्रेट किया गया है, ठीक है। और ये प्लांट है कहां पर? मैसूरू में है। मैसूरू में एग्जैक्ट बताऊं तो वर्णिका नाम की एक यूनिट है जो कि यहां पर यूनिट है भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड की, जो कि इंडिया के लिए यहां पर करेंसी नोट्स प्रिंट करता है RBI के लिए। उसी एक यूनिट वर्णिका नाम की है जहां पर ये इंक यू बनाई जाएगी और इंडिया का यहां पर जो इंपोर्ट है उसको कम किया जाएगा। और ऐसा कहा जा रहा है कि 100% जो मैन्युफैक्चरिंग है इंक की वो यहीं पर ही की जाएगी। और ये कहां पर? मैसूरू में। तो एग्जाम पॉइंट से याद रख लेना, काफी इंपॉर्टेंट है। वर्णिका मैसूरू और किसकी यूनिट है? B R B N M P L की, ठीक है। 1500 एम टी की कैपेसिटी है इसकी इंक मैन्युफैक्चरिंग की, ये यहां पर कहा गया है। 100% सेल्फ सफिशिएंसी की यहां पर बात की गई है। इवन इसमें जो इंक्स यूज की जाती हैं वो आपकी, आ, आपकी varnish plant for manufacturing different type of varnishes के लिए जो यूज की जाती है वो भी बनाई जाएगी और सब कुछ यहां पर अवेलेबल रहेगा। शक्तिकांत दास जी ने इसको यहां पर अभी हाल ही में इनॉग्रेट किया। उम्मीद करता हूं ये चीज समझ में आ गई होगी आपको। इजी सी न्यूज थी और डेफिनेटली ये यहां पर इंडिया का एक नेक्स्ट कदम है इंपोर्ट के ऊपर निर्भरता कम करने के लिए और इंडिया में ही सब कुछ यहां पर अवेलेबल होने के लिए। चलिए इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए इस चैनल से जुड़े रहिएगा। और फर्दर आपके लिए एक छोटी सी इंफॉर्मेशन जिसके तहत यहां पर 31 मार्च के बाद 1 अप्रैल से Unacademy Plus के आपके प्राइसेस जो है वो हाइक होने वाले हैं। तो इन प्राइसेस हाइक से अगर आप बचना चाहते हैं, अगर आप Unacademy Plus लेने की सोच रहे हैं तो आज ही ले लीजिएगा अपनी तैयारी को बहुत बढ़िया शानदार तरीके से। और फर्दर इन प्राइसेस में अगर आपको डिस्काउंट चाहिए तो आप यूज कर सकते हैं S B I one zero code. आपको ये प्राइसेस पे करने की जरूरत नहीं है, just use the S B I one zero code और फर्दर ये प्राइस और 10% डिक्लाइन हो जाएंगे। फर्दर इंक्रीज जो है वो 1 अप्रैल से आने वाला है। जुड़े रहिए, बने रहिए। Take care, love you all, bye bye.